हम लोग एक फिजिक्स में टाम आता है फिजिकल कॉंटिटीज अब फिजिकल कॉंटिटीज क्या होती है देखें फिजिक्स में कोई भी फिजिक्स का लॉग होता है ठीक है वो जिन कॉंटिटीज से समझाया जाता है ठीक है उन कॉंटिटीज को फिजिकल कॉंटिटी कहते हैं मैंने ज़्यादा सिंपल गोन दिया ठीक है बचों को कहीं बार लगता है इतना आसानी से इतनी सबसी फिजिकल कॉंटिटी होती है Actually, पूरी physics इतनी ही simple है, अगर आप समझने ही कोशिश करोगे, रट्टा मारोगे, याद मारोगे, तो दुनिया भर की किताबे हैं, अलग-अलग तरह की vocabulary, ठीक है, use की गई है, simple सी बात है, मैं Newton का third law लेता हूँ, क्या था Newton का third law? For every action, there is equal and opposite reaction, एक वड़ा action, there is equal and opposite reaction, ठीक है, अब देखें, जब मैंने यहाँ पर, मैं इस sentence को किसी के सामने भी बोलू, तुरंद बच्चे समझ जाते हैं, Newton's के third law की बात हो लिए है, ठीक है, correct, मजाक में भी इस law को बहुत इस्तिवाल किया आता है, For every action, there is equal reaction, एक नत अपड हमारा पलट के दूसरे जड़ा दिया, right, तो आप स्कूल में देखते हैं, ठीक है, बच्चे आपसे मजाक करते रहते, तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है, कि अगर मैं action और reaction हटा दूँ, और आपने यह सुना ना होता law कभी, तो मैं कहता, For every dash, there is equal and opposite dash, तभी इंग्लि आप कहोगे एक जगा action लिख दो, एक जगा reaction लिख दो, बोलोगे ना ऐसी, तो यहाँ पर आप यह देखिए, कि आपको Newton का थड़ लो याद किस करण से रहा, action और reaction से, तो इस law को जो समझाया गया, दो word action और reaction से समझाया गया, अब यह action reaction थे क्या, force, यह क्या थे, force, तो for every dash, there is equal and opposite dash, कोई law नहीं है, एक English का sentence है, यह law कप बनता है, जब वहाँ action reaction आता है, तो यानि कि कोई भी physics का law जो समझाया जाता है, कुछ quantities हम लोग use करते हैं, ठीक है, उन quantities को ही, उन parameters को हम लोग बोलते हैं, physical quantities, ठीक है, तो physical quantities are the quantities by means of which we explains the laws of physics, जिनके से हम physics के laws को explain करते हैं, उन्हें हम physical quantity बोलते हैं, तो physical quantity अब बच्चों से कुछा है, बोलते हैं, जिनको measure किया जासे हैं, अरे quantity है, तो measure तो की जाएगी, ठीक है, quantity है, तो measure तो की जाएगी, तो ये बात ध्यान रखनी है, कि अगर आप चीज का सही मतलब ध्यान रखेंगे, तो आपको आगे भी उ इस पर हम किसी physics के law को explain कर सकते हैं, ठीक है, तो वो quantities जिनके base पर physics के laws को explain किया जाता है, ठीक है, कोई भी law उठा, law of physics का, कोई भी law, बिना quantities के law explain नहीं होता, बस उन्हीं quantities को हम physical quantities कहते हैं, ठीक है, क्योंकि आप मैंसे बहुत सारे बच्चे 10 से अब element में आए हैं, इसलिए बहुत सारे law of physics में ऐसे हैं, लेकिन आपने भी बहुत कम पढ़े हैं, तो इसलिए मैंने आपको सबसे famous newton का third law उठाया, जिसे बच्चे शरारत में भी बहुत use करते हैं, ठीक है, तो physical quantities are the quantities, ठीक है, which explains the laws of physics, ठीक है, अब ये unit and dimension में, इसके आगे का part unit and dimension में आता है, अब physical quantities में क्या हुआ, कि हमने इसको on the basis of mathematics, calculation के basis में, दो part में divide किया, एक scalar और दूसरा vector, सवाल आता है, क्यों किया ऐसे, देखे, अगर मैं simple सी बात करता हूँ, कि physical quantity में ये clear बात है, कि इसमें magnitude तो होगा होगा, ठीक है, right, तो magnitude क्या होता है, magnitude simple सी बात करें, आप दुकान वाले के पास जब चीनी लेने जाते हो, ठीक है, आप इसे, I'm sure, बहुत सारे लोग चीनी, या कोई और समान लेने गए होंगे, तो अभी चीनी मान लेते हैं, तो जैसे आप चीनी लेने गए आप जाके क्या बोलते हो, भाईया, दो किलो चीनी दे दो, तीन किलो चीनी दे दो, या 200 ग्राम चीनी दे दो, ठीक है, 250 ग्राम, तो आप ऐसे बोलते हो, 1 kg या 2 kg, correct, तो physical quantities में, ठीक है, जादा दर जो भी quantities है, सब में आपका क्या होता है, magnitude होता है, यानिके जिसे आप measurement ब बोलता है आपके लिए, right, तो यह जो लिखी जाता है magnitude, word, किसी भी physical quantity में जो magnitude होता है, वो क्या होता है, वो दो चीज का बना होता है, यहाँ पर एक 1 है, यहाँ 2 है, और यहाँ एक measuring unit लिखी है, ठीक है, जिसके बारे में detail हम सब unit and dimension में पढ़ेंगे, यहाँ सिर्फ एक मैं brief idea आपको दे रहाँ, क्योंकि यह सब journal बाते हैं, जो आपने पनी life में दरजनोबार की होंगी, ठीक है, तो magnitude बना होता है, नंबर से एक numeric value, और एक standard unit होती है, आप 2 kg भी बोल सकते हो, आप 2000 g भी बोल सकते हो, right, ठीक है, नापने का जो scale है, measuring scale, वो छोटा भी हो सकता है, ब measure कैसे करते हैं, grams में measure करते हैं, right, grams में, milli grams में measure करते हैं, क्योंकि gold precious एक वो है, ठीक है, तो अब उसके precious होने से quantity छोटी भी अपनी काफी valuable है, तो इसलिए उसे कम से कम में नापा जाता है, अब चीनी को gram में थोड़ी नाप होगे, भाया 2 mg चीनी दे दो, चीनी जा लगते ह में आपकी चाय में पता भी नीच चलेगा, ठीक है, तो आप क्या करते हो, आप उसको बड़ी unit में आपना चाहते हो, ठीक है, तो ये unit बड़ी भी हो सकते है, छोटी भी हो सकते है, राइट, कोई बड़ी unit वाला system भी हो सकता है, छोटा वाला भी हो सकता है, पर clear ने कि unit होन जरूरी है यहाँ पर magnitude में ठीक है जब magnitude की बात कर जाती है तो physical quantities में magnitude तो होता है तो scalar quantity वह होती है जिन में magnitude होता है और सिर्फ magnitude ही होता है इन में सिर्फ magnitude होता है बस वो scalar quantities होती है ठीक है जैसे example time temperature ठीक है distance या length बोलो speed ठीक है यह सब आपकी क्या है scalar quantities है इन में सिर्फ magnitude होता है राइट वेक्टर quantities में भी magnitude होता है अब magnitude में क्या पता है क्या होता है numeric value ठीक है एन numeric value और U unit हो गई standard unit जो भी होगी आपकी ठीक है जैसे यह मास नापना था तो kilogram, milligram ऐसे आप कुछ भी ले सकते हैं तो magnitude हमेशे ऐसे लिखा जाता है करेक्ट तो physical quantities में magnitude होता ही है ठीक है एक physical quantities ऐसी भी होती है को जिन में magnitude नहीं होता है वहाँ पर सिर्फ एक numeric value होती है उन्हें बोला जाता रेशो इसको मैं discuss करूंगा unit and dimension में मैं बता रहूं कभी जैसे आपने optics में 10th class में पढ़ा था, refractive index, mu पढ़ा था ना, इसके कोई unit नहीं लिखी थी आपने, आप इसे value ऐसे 1.5 ऐसे लिखते थे, unit नहीं होती थी कोई, इसमें सिर्फ numeric value होती थी, इसलिए इसे ratio बोलते थी, ठीक है, तो इसके बारे में unit and dimension में ज्यादा detail में बात कर रहों में, हमने scalar और vector part में divide किया, अब सवाल यह है कि क्यों किया, ठीक है, अब देखे, magnitude vector quantities में भी होता है, जो physical quantity vectors होती है, ठीक है, और जो physical quantity scalar होती है, magnitude उनमें भी होता है, scalar में clear है, इनमें magnitude होता है, ठीक है, अब देखो, जैसे एक बच्चा है, आब वहाँ की बात करें, एक student ए A, ये 200 meter चलके आया, एक student ए B, ये 300 meter चलके आया, दोनों कितना चले total, तो आप सीधा 200 plus 300 करके कितना बता दोगे, 500, यही normal math है, जो आप तक, आपने अब तक सीखी है, या मैंने पूछूँ कि B, A से कितना ज़्यादा चला, या A, B से कितना कम चला, एक बात को कहने के दो तरीके भी हो सकते हैं, तो आप 300 minus 200 करके बता दोगे, जी लो, 100 meter बोल लो, B, A से ज़्यादा चला, या A, B से कम चला, ठीक है, एक ये बात को कहने के दो तरीके हो सकते है तो यह नॉर्मल मैस काम कर रही है मेरी कोई प्रॉब्लम नहीं ठीक है यही बात अगर मैं आप देखो अब सवाल आता है कि जब यह सिंपल मैस चल रही थी तो अब यह वेक्टर कहां से गुजा दी है हम लोगों ने यह कहां से आ गया ठीक है इस बला को क्यों लाए हम लोग जड़ा देखते हैं माल लीजिए एक ब्लॉक रखा हुआ है यहापर ठीक है यह कोई सर्फेस है इस पर ब्लॉक है मैंने इस ब्लॉक पे फोर्स लगाया टू न्यूटन का ठीक है टू न्यूटन मैंने मूव करा दिया ब्लॉक का अब यह ब्लॉक यहाँ रखा है ऐसे ही मैंने हटा दिया फोर्स मैंने एक स्टेटमेंट दिया क्या स्टेटमेंट दिया कि अगर इस ब्लॉक पे टू न्यूटन फोर्स लगेगा तो यह मूव करेगा मैंने यह statement दिया कि if you will apply 2 newton force on this block which is placed on this surface this block will start move यह move करना शुरू करतेगा मैंने भोल दिया अब एक शरारती बच्चा आया मेरे statement सुनके और यह शरारती बच्चे ने 2 newton force ऐसे लगा दिया बोला सर आप गलत बोल रहे हो यह तो move नहीं कर रहा है ठीक है तो मैंने उससे का वेटा तुने गलत force लगाया गलत direction में लगाया यही तो बोलूँ अब मैं उससे यह move क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने इधर लगाया था यह मालनों एक शरारती student है मेरा और यह मैं हूँ मैंने 2 newton लगाऊं आपने यह कब बताया आपने वोला 2 newton forces ब्लॉक पे लगा तो यह move कर जाएगा तो मैंने का हाँ बिल्कुल बात सही है अगली बार क्या है मुझे उससे पूरा बताना पड़ेगा और यही science हमारी कहती है कि जब भी कोई बात बोलो तो कोशिश खरिए पूरी बात बोलिए क्योंकि science में result conditional होते है अब मैंने कहा कि बेटा आपने ground के parallel जो ground है उसके parallel इस direction में 2 newton force लगाओगे तो यह block move करना शुरू कर देगा तो मुझे बोलना पड़ा न result में चाहता था कि यह भी बच्चा लाए जो result मुझे मिला वो इस बच्चे को भी मिले ठीक है same force लगाने पे यह block move करे वो कब possible हुआ जब मैंने उसको पूरी information दी कि 2 newton magnitude में force यानि कि उसका magnitude 2 newton होना चाहिए और किस direction में लगाना है इस direction में लगाना है तब यह move करेगा तो मैंने इशारे से बता दिया इस direction में लगा दे 2 newton force यह block इदर move करेगा ठीक है अब उसका और मेरा result same आएगा तो आपने देखा कि यहाँ पर जब तक मैं direction नहीं बता रहा हूँ तब तक उसका और मेरा result same नहीं आ रहा है तो यानि कि वो तुके में इस direction में भी force लगा सकता था इस में भी लगा सकता था इधर भी लगा सकता था कहीं भी लगा सकता था टेड़ा लगा सकता था ठीक है पर result उसका exactly जो मेरा आयता तब ही आएगा जब वो बिल्कुल वैसे लगाएगा जैसे मैंने लगाया है तो मुझे इसके लिए उसको बताना पड़ रहा है कि इस तरफ मुझे उसे बोलना पड़ रहा है कि इस तरफ लगाना है force ठीक है कि इस direction में force लगना चाहिए तब आएगा वो result मेरा और आपका same आएगा ठीक है तो there are certain type of physical quantities where direction is must, necessary, required ठीक है to get the desirable result तो अगर हमें जो result चाहिए कुछ physical quantities में में direction बतानी पड़ती है वरना result जो outcome है उसका बदल जाएगा ठीक है तो वो outcome बदल सकता है certain नहीं होगा ठीक है माल लिया है इस block में 5-6 बार force लगा के तब कहता जी ऐसे लगाँगा तम move करेगा तो ये तो उसे ढूमना पड़ता न तो मुझे अगर कोई experiment में मैं physics में करवा हूँ और कोई physical quantity use हो रही है और अगर वो ऐसी quantity है जो direction भी required है तो मुझे उसे बताना पड़ेगा कि ये इतना magnitude होना चाहिए इस physical quantity का और ये particular direction होनी चाहिए तब ही उसका और मेरा result same आएगा ठीक है तो ये तो जरुत हो गई कि हमें अब quantities को दो पार्ट में divide करना चाहिए एक ऐसी quantity है physical जिन में केवल magnitude होता है कोई direction का चक्कर ही नहीं है ठीक है लेकिन कुछ physical quantities ऐसी है जह magnitude भी है और महाँ पर direction भी होना जरूरी है ठीक है तो यहाँ पर direction भी चाहिए तो vector physical quantities वो quantities हो गई जहाँ पर magnitude के साथ साथ direction भी required है ठीक है तो इसलिए vector physical quantity में दो जीज़े होती है magnitude और direction ठीक है अब सवाल आता है चलो जी आप divide कर लो फिर maths में क्यों पढ़ा रही है इतना सब इतना ये क्यों जल रहा है तो बड़ी simple सी बात थी इन्होंने कहा कि देखो जैसे आपने याद दो distance जोड दिये scalar quantity को आप जोड सकते हो घटा सकते हो multiply कर सकते हो normal maths इस्तिमाल करके वो maths के बेस से ये quantities add और subtract नहीं की जा सकती क्योंकि इसमें direction involved है जैसे for example अगर इस block पे दो force लग गए एक इधर 2 newton force और एक इधर 3 newton force ठीक है तो अब हम कहेंगी कुल मिलाकेस पर कितने force लग रहे तो अगर हमारे पास हम बात करें normal maths की तो हम कह देते 5 ठीक है हम कहते है 5 newton force लग रहे है टोटल पर ये नहीं आता है ठीक है ये 5 के एक वल इन दोनों का force नहीं होता है अगर इन दोनों force को जो different directions में लग रहे है इनको add किया जाए तो 5 नहीं आता है 5 के वल तभी आ सकता है जब दोनों के दोनों force एक ही direction में लग रहे हो same direction में ठीक है तो जब दोनों force एक ही direction में लग रहे हो तब तो 5 आएगा वरना 5 नहीं आएगा ठीक है ये इन्होंने experimentally देखा तो इन्होंने का इसका मतलब there are certain type of physical quantities where normal mass ठीक है don't work तो वहाँ पर क्या करें हम ऐसे quantities में यहाँ हमने एक अलग तरह की mass बनाई जहाँ पर ऐसे parameters को add, subtract, multiply divide नहीं add, subtract, multiply करना सिखाया जाएगा जिनके अंदर magnitude और direction दोनों होती है और उसी branch को mass की हम लोग बोलते हैं vector ठीक है इसलिए ऐसी physical quantity को vector भी कहा गया ठीक है तो vector से मतलब हमारा जो है कि ऐसे मतलब हमारी quantities physics में quantities जिनमे magnitude और direction दोनों होती है ठीक है दोनों एक साथ exist करती है यह नहीं कि optional है कि चलो इसमें इस बार magnitude देते है या इस बार direction देते है जी नहीं इनमें दोनों एक साथ exist करती है यानिके इन से अगर आपको कोई भी result चीए तो आपको ना केबल इनका magnitude इनकी direction भी बतानी पड़ेगी ठीक है अगर आपने कोई physical quantity यूज की ठीक है तो वहाँ पर उसका magnitude और direction दोनों mention करना पड़ेगा ठीक है तो वही match अब हम सीखने वाले है ठीक है तो अब इस vector में हम सीखते है कि जो vector physical quantities होती है उनको कैसे add, subtract और multiply किया जाता है ठीक है तो चलिए screenshot ले लीजिए तो चलिए start करते है vector ठीक है तो ये थोड़ा brief में मैंने intro दिया ताकि आपको ध्यान रहे तो बिलकुल simple तरीके से basics को दिमाग में जाने चीए और देखे मैं बिलकुल सीधे सीधे समझाऊंगा जितने logical approach आप पकड़ेंगे उतना basic आसानी से घुसेगा दिमाग में ठीक है और जितना आसानी से आएगा उतना easily retain हो पाएगा ठीक है तो देखे vectors में दो चीज़े हो गई क्या होता भई vectors में magnitude और direction यह मेरे magnitude और direction के symbol है ठीक है मैं ऐसे short में लिखता हूँ magnitude और direction तो vector में दो चीज़ होती है अब vector को दो दरीके से दिखाया जाता है एक होता है geometrical representation और एक होता है symbolic representation यानि कि तो geometrics से दिखाते हैं जहां पर arrow बना की दिखाया जाता है ठीक है जैसे आप इसे देखे मैंने एक line ली एक line ली ठीक है इस line में मैंने छोटा से segment dark किया हुआ है यह ठीक है इस segment में मैंने एक arrow ऐसे लगा दिया यह point A लिया मैंने यह point B लिया ठीक है तो किसी भी line segment पर माल लीजे मैंने एक segment ले लिया लाइन पर एक segment ले लिया छोटा सा ठीक है उसमें एक तरफ मैंने arrow pointed कर दिया तो यह point यह हो गया एक point यह हो गया जो arrow जिस तरह pointed है, वो point हो गया, जहां खतम हो रहा है वो segment, और जहां से शुरूर हो रहा है वो इसके पीछे पड़ेगा, ठीक है, तो यह geometrically vector को दिखाने का तरीका है, ठीक है, simple इस तरीके से, राइट, तो अब यह देखे, हर vector एक line पर बनाओता है, क्योंकि छोटा सा segment होत तो एक line का, राइट, तो यह मैं हटा देता हूँ, clear, आप ध्यान रखेगा, कि कोई भी vector बनाओगा, कि किस पर मनाओगा, एक line पर बनाओगा, उस line का छोटा सा segment दिखाते हैं, ठीक है, जिसे हम vector बोलते हैं, हापर, geometrically दिखाते हैं, अब यह point जो कहलाता है, यह कहलाता है head, इसका popular नाम head है, जिस तरफ arrow pointed होता है, यह arrow जिस तरफ pointed होगा, वो तरफ head कहलाती है, और यह tail कहलाता है, ठीक है, तो B मेरा head हो गया, और यह मेरा tail हो गया, ज़रूरी नहीं है कि यह arrow ऐसे लगाओ, यह बीच में भी कहीं ऐसे हो सकता है, ऐसे, तब भी यह head होगा, और य कि यहाँ segment खतम हो रहा है, ठीक है, इसे origin, इसे terminus point भी बोला जाता है, पर ज्यादा popular नाम इनके head और tail से, यह head हो गया और यह tail हो गया, तो जिस तरफ arrow point कर रहा है यह, ठीक है, वो head कहलाएगा, उसके दूसरा हिस्सा क्या कहलाएगा, segment का tail कहलाएगा, यह geometrical representation है इसका, ठी ठीक है, देखे, magnitude का यहाँ मतलब होता है, सबसे पहले, magnitude की बात करें, तो magnitude का मतलब होता है, यहाँ पे, length of a, b in units, length of a, b in units, a से b की length, unit में, ठीक है, और इसका जो symbol होता है, यह तो geometrical हो गया, symbolic तरीके से इसे ऐसे represent किया जाता है, ठीक है, यह a b vector हो गया, तो देखो, जो head है, b था यहाँ पर, तो b के उपर arrow आ रहा है, और a के उपर, tail वाला part आ रहा है, यह head और यह tail, तो यह head हो गया है यहाँ पर, और यह आपका क्या हो गया, tail हो गया, पता कैसे चलता है, इस arrow से, जो इसके उपर लगाया हुआ है, तो a और b segment लिखा, उसके उपर यह arrow लगा दिया, और arrow कैसे लगाया, अगर b head है, तो arrow का यह वाला part b के उपर आना चीए, और यह a के उपर आना चीए, जो tail वाला part है, ठ दिखाते हैं, जरूरी नहीं कि हर वक geometry से दिखाया जाए, हमें तो दोनों सीखने है, ठीक है, तो यह इसको भी इन्होंने बड़े logical दरीके से लिखा, ठीक है, इस तरीके से, correct, तो यह tail हो गया, और यह head हो गया, तो magnitude क्या हो गया, इसकी length हो गया, correct, अब एक बात आती ही, क कैसे सोच लिया था, या कैसे, मैं इसको simple दरीके से बताता हूँ, आप अपने उपर भी इसको, ठीक है, apply करके देख सकते हैं, यह कैसे हुआ होगा, मालनी जी जैसे मेरे सामने कोई, आपका block रखा है, ठीक है, और मैं इसको move कराना चारूं, ऐसे, correct, तो मैं देखो, एक बा force लगाया, ऐसे, ठीक है, और एक बार मैं ऐसे लगाया, इन दोनों में अंतर क्या दिखाई दिया आपको, पहली बात तो मैने force ऐसे करके तो नहीं लगाया, इसको इदर move कराना है, मालनी एक block है मेरे सामने, यह, इसको मैंने move कराना है, तो मैं ऐसे force तो लगाँगा, तो आ तेजी से जाएगा, करेक्ट यही तो भोलोगे आप तो इन्होंने भी ऐसे सोचा कि कोई भी physical quantity में direction जो आएगी वो curve में नहीं होगी वो straight line के लग होगी ठीक है, तो इन्होंने कहा कि direction ऐसे दिखाओ ऐसे और ऐसे मत दिखाओ direction, क्यों? क्योंकि जब आप ऐसे करते हो तो एक ऐसे और एक ऐसे तो ऐसे बहुत सारी direction possible है, लेकिन सीधा unique है, ऐसे यह unique है तरीका है या ऐसे या ऐसे, यह unique है बिलकुल ठीक है, जैसे एक object पे अगर आप खाई मैंने यूं force लगाया, यूं लगाया यूं लगाया, तो देखो कितने अलग-अलग path बनते हैं, correct तो curve में तो बहुत सारे path है लेकिन straight line में हर कोई path unique हो जा रहा है ठीक है, हर कोई path क्या हो रहा है unique हो जा रहा है, correct तो इसलिए इन्होंने का कि curve ना choose करके vector को geometrically दिखाने का तरीका बहतर क्या है, यह तो मैंने force के लिए बात की सब पर अपलाई होगा, ठीक है समझाने के लिए just, मैंने बताए कि सोच क्या रही होगी उनकी, तो उन्होंने का कि बहतर है कि straight line unique होती है correct, तो हम straight line से इसको दिखाए, correct तो इन्होंने का कि direction ऐसे दिखाओ अब आती है बात magnitude में length क्यों लिया गया, तो बड़ा simple है, देखो जब मैं करता हूँ ऐसे और जब मैं करता हूँ ऐसे इससे आपको क्या अंतर समझा रहे है इससे आपको difference ही आ रहे है, इसका मतलब हलका, यानिके magnitude कम, इसका मतलब जादा यानिके magnitude ज़्यादा तो हुआ क्या इसमें और इसका करने में ये length बड़ ली है ठीक है, इसलिए हमने कहा कि अगर मान लीजे, दो vector है मैं ऐसे दिखा रहा हूँ एक ऐसे है, same physical quantity एक ऐसे है, तो इसका मतलब इसकी length कम है तो इसका magnitude कम है इसकी length ज़्यादा है direction दोनों की same है, देखो direction इसकी वीधर है, इसकी वीधर है मतलब वो line अलब होने से कोई मतलब नहीं, direction ये वाली है ठीक है, तो ये जो है आपका कम magnitude का है, छोटा है और ये ज़्यादा magnitude का है तो इसका मतलब magnitude कैसे measure किया जा सकता है, by measuring this length of this segment, इस segment की length measure करने में, ठीक है तो इसलिए magnitude को क्या कहा गया, A से B तक की length length of A भी in units अब units का मतलब क्या है यहाँ पर, ये भी समस्ते चले देखें, units का मतलब बड़ा simple है यहाँ पर बच्छो unit, बहुत सारी physical quantity है, जैसे force है अब force की unit क्या होती है, newton, velocity इसकी unit क्या होती है meter per second, ठीक है acceleration, ये तो आपने 10 बे सीख लिए meter per second square correct, अब कोई भी जो ये arrow बना है, ये vector बना हुआ है ये तो किसी भी physical quantity को दिखा सकता है, ठीक है ये velocity को दिखा सकता है, acceleration को दिखा सकता है, force को दिखा सकता है ये किसी और physical quantity को दिखा सकता है तो माल लीजे कि ये है आपका, A से B अगर ये force को दिखाता है, और मैं बोलता है, ये force 3 newton है तो इसका मतलब क्या है कि इस AB का magnitude 3 unit है इस AB, जो force को represent कर रहा है, इसका magnitude कितना है 3 unit तो 3 unit, अगर ये force को represent कर रहा है, तो 1 unit equal हो जाएगी 1 newton के तो अब magnitude को मैं क्या पढ़ सकता हूँ 3 newton तो यानि कि force को represent कर रहा है ठीक है, यानि कि जितना magnitude है, उतने part में इसको divide कर दो 0, 1, 2, 3 मालने 3.5 होता है, तो मैं आदा और ले लेता है इसको ठीक है, half लेता है इसको तो ये 0, 1, 2, 3 तो इसका magnitude है 3 unit अगर ये force को represent कर रहा है तो 1 unit, 1 newton के बराबर है ठीक है, क्योंकि ये तो किसी को भी represent कर सकता है, velocity भी हो सकता है अगर ये velocity को represent करता है तो 1 unit किसके equal हो जाती 1 meter per second तो ये a, b, velocity को अगर represent करता तो इसकी magnitude कितना हो जाता है 3 meter per second unit के बज़े meter per second आता है acceleration को represent करता तो 3 meter per second square ठीक है, इसलिए हमने कहा in units, अब units किसकी लेनी है जो भी physical quantity को represent कर रहा है, force को कर रहा है तो neutral ले लेना velocity को कर रहा है, meter per second acceleration को रहा है, meter per second square और भी बहुत सारी physical quantity है तो as per the need हम लोग क्या करेंगे unit change करते रहेंगे, ठीक है तो geometrically symbol में ये जो tail और head में के बीच में जो distance है ये जो length है, ये इस vector का magnitude है, ठीक है symbol क्या है इस magnitude का? mod a b क्योंकि magnitude कभी negative नहीं होता है ठीक है, आपने किसी को सुना अरे आज बड़ा थक्किया, minus 10 km चलके आ रहा हूँ ये कभी दुकान वाले के पास गए और भाई साब minus 200 gram चीनी दे दो बोलते तो, magnitude कभी negative नहीं होता है और mass में positive का symbol, यानि absolute value का symbol क्या होता है, mod mod में किसी को भी रख दो वो क्या हो जाएगा, positive पढ़ा होगा छोटी class में जो ये mod का symbol होता है, इसमें किसी को भी डाल दो positive कर देगा, क्योंकि ये सिर्फ absolute value को बताता है, तो इसी logic से उन्होंने कहा कि भाई, हम इस a-b vector के बाहर mod लगा देते हैं, तो mod ये किसका symbol है, magnitude का, ठीक है, तो geometrically magnitude मतलब length of a-b, और symbolic मतलब क्या है, a-b को mod के अंदर डाल दो, vector को, a-b vector को mod में, ये जो vector लिया था, जब इसमें mod लगाते हो, तो आप इसके magnitude की बात करते हो, किसके बात करते हो, magnitude की, चलिए, अब बात आई direction की, direction क्या होगा, तो direction भी कोई मुश्किल नहीं है, अभी मैंने बताए, a-b जाने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, ये, ये, ऐसे, ऐसे, थोड़ा यू घूम के, है न, पर unique तरीका एक ही है, straight line, ठीक है, तो direction के बारे में मैं बता चुके, कि direction यहाँ पे क्या है ये क्या बता रहा है, कि from a to b, a से b की तरब जाना है, along, अब जाने में तो बहुत सारी बात होती है, straight line, ठीक है, along straight line, तो a to b, आप कही तरीके से जा सकते हैं, लेकिन along straight line अगी तरीके से जा सकते हैं, तो इसके direction क्या है, along a to b, मतलब A to B along straight line A से B की तरफ along straight line ये direction हो गए इसकी यानि कि इस तरफ जाना है ठीक है? अब vector में एक बात ध्यान दखो vector में कोई भी vector होता है इसको आप इस direction में कहीं तक चले जाओ ये भी एक ही बात है इसको इसके बिल्कुल parallel line ले आओ एक ऐसे और ऐसे बना दो तो ये जाना और ऐसे जाना same मना जाता है ठीक है? इसको same मना जाता है जैसे मान लीजे ये block जमीन पर रखा है, मैं यहाँ लगाँ तो भी इदर जाता है force यहाँ पर लगा दो भी इदर जाता है ठीक है? correct तो इसलिए इन्होंने का कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता है ये direction ये ध्यान दखनी है आपने ऐसे ठीक है? तो ये parallel है नहीं यहाँ पर देखो, ये दोनों line parallel है जिन पर vector बने तो ये vector इस vector के parallel vector कहलाएगा ठीक है? correct ये दोनों parallel होंगे तो vector जो होता है यहाँ पर जब हम direction की बात करते हैं तो हमें ध्यान दखना है कि vector में direction का मतलब है tail to head along straight line ठीक है? ना ये वाला path ना ये वाला path ना ये ना ये तो सारी possibility खतम कर दी इन्होंने क्योंकि A to B unique path है straight line के लोग़़ग़ तो ये हो गया from A to B along straight line अब symbol क्या use किया है इन्होंने तो symbol के लिए इन्होंने क्या किया A, B को ही use किया इसके उपर cap लगा दी ठीक है? जिसे हम बोलते है direction vector ये of A, B यानि कि यहाँ पर A, B की बात कर रहो हूँ न मैं तो ये A, B की direction को बता रहा है इसका काम सिर्व यहाँ पर direction बताना है तो symbol जो direction के लिए यूज़ किया है A, B क्या है? अच्छा इसको unit vector भी बोला जाता है अभी बताएंगे क्यों बोलते हैं इसको unit vector भी बोलते हैं ठीक है? तो इसको अभी हम इसको बताएंगे आपको कि unit vector क्यों भोलते हैं तो अब देखें geometry कली क्या हो गया? दो जीज़े थी एक vector हो गया magnitude और direction तो A, B vector ऐसे दिखाया ऐसे दिखाने का मतलब हो गया कि आपका इसकी length इसके magnitude को represent कर दिया और direction A to B है along straight line symbol का मतलब क्या है? A, B vector इसका magnitude की यानिके vector हुआ A, B इसके ओपर head के ओपर यह arrow आएगा tail के ओपर arrow नहीं आएगा ठीके? इसका magnitude को represent कर रहा है mod A, B का symbol यानिके इसके magnitude को दिखाने का तरीका ऐसा है किसी भी vector को mod में डाल दो mod में डाल दोगे तो उसके magnitude को represent करेगा यानिके symbolic तरीका magnitude को दिखाने का और direction दिखाने का क्या है? इसको हटाओ, cap लगा दो यहाँ पर यह direction दिखाने का तरीका है ठीके? तो यह magnitude mod A, B से represent किया मैंने और direction A, B cap से किया और vector किस से किया मैंने? S से represent किया ठीके? यह symbol हो गए? अभी हमने A, B लिया है इसे मैंने A, B, A, B इस्तिमाल किया है, ठीक है? तो देखे बिल्कुल logical तरीके से अगर आप समझने की कोशिश करेंगे थोड़ा सा ध्यान देंगे, सिर्थ खाली पढ़ना नहीं, कोशिश करनी है कि उन्होंने क्या सोचा होगा? क्यूं ऐसा सोचा? जब आप इन चीजों पर काम करते हैं, जैसे मैंने बताया है कि उन्होंने ऐसे सोचा होगा, कि भाई ज़्यादा, कम हम कहते हैं हलका हलका ऐसे बोलते हैं तो उसने कहा कि देखो अपने आपी length छोटी हो गई इसकी, और बड़ी का मतलब ये इसका मतलब हो गया magnitude जादा है, इसका मतलब magnitude कम है, इसलिए magnitude जो बताया गया, वो length से बताया गया vector की, ठीक है अभी आपने देखा, मैंने आपको जब explain कर रहा था, तो मैं आपको ऐसे लगारता है कि देखो force इस direction में लग रहा है, ऐसे arrow बना दिया था मैंने और उपर लिख दिया था 2 Newton, क्योंकि आपके पास हर बार कोई scale नहीं, आप इसे measure करो पर ये 2 Newton क्या बता रहाएगी 0, 1, 2, इसको दो बराबर हिस्सों में बाढ़ दो और एक हिस्सा किसके बराबर है 1 Newton के, तो पूरा कितना हुआ 2 Newton के, ठीक है और direction हो गई ये वाली तो मैंने ऐसे arrow बना है, आपके भी दिमाग में एक बार नहीं है आप मेरी बास समझते चले गए होंगे तो बिल्कुल उसी logic से इन्होंने vector को geometrical के लिए दिखाने का ये आपका तरीका यूज किया, कि स्टेट लाइन से कैसे arrow बना दो, ये geometrical तरीका हो गया उपर उसके magnitude लिए दो velocity है, 3 meter per second कि एक आदमी है इदर 3 meter per second से इस direction में जा रहा है तो ये मैंने velocity दिखा दी इसकी direction इदर हो गई और magnitude ही हो गया, 3 meter per second तो इस तरीके से हम लोग दिखाते है vector physical quantities को तो ये हो गया vector physical quantities के symbol, चलिए इसका screenshot ले लिजे, चलिए अब देखते है vector को लिखते कैसे हैं ठीक है अगर आप मेरी बात बिल्कुल साथ साथ समझ के चलेंगे थोड़ी सी मेहनत करनी है तो आपको याद तो कम से कम कुछ रखना नहीं पड़ेगा चीजे बैड हैंगे अपने आपको logical ही चली है इंगे दिमाग में ठीक है और science का तो मतलब ही है कि समझना तभी तो science ली है कि science आसान पढ़ती है समझने के बाद मुश्किल किसे पड़ेगी जो याद करेगा चली अब how to write a vector simple लिखने excuse me how to write a vector देखे वेक्टर को लिखने का मझे की बात है दुनिया में एक ही तरीका है 4-5 तरीके नहीं है वेक्टर को लिखने का ठीक है मालों मुझे ये भी वेक्टर लिखना है तो एक वेक्टर में क्या क्या चीज होनी चीए ये बताया हूँ आपर magnitude और direction दोनों साथ में होना चीए simultaneously exist करने चीए ठीक है? यानि कि वेक्टर सिर्फ magnitude से दिखाना दूर है सिर्फ direction से दिखाना दूर है वेक्टर जब लिखा जाएगा उसमें दोनों चीजे मोजूद होनी चीए वरना वो scalar नहीं हो जाएगा या हमें symbol लगा के बताना पड़ेगा कि मैं magnitude दिखा रहा हूँ भी वेक्टर का या मैं सिर्फ direction दिखा रहा हूँ वेक्टर की exactly multiply नहीं दोनों को साथ लिखा जाता है इससे पता लगता है कि वो दोनों साथ में exist करती है ठीक है तो जैसे magnitude का symbol होगा mod a b और direction का symbol होगा a b क्या तो दोनों को साथ लिखा जाएगा ठीक है तो दुनिया में केबल एक तरीका है ये वेक्टर लिखने का पूरा वेक्टर इससे चल जाएगा आपका complete और कोई तरीका है ये किसी भी वेक्टर को लिखने का क्या तरीका है उसके magnitude और direction दोनों को दिखा दो साथ में लिखके ठीक है तो यहाँ पर ये आपका दिखा रहा है magnitude को ठीक है mod a b और ये भी किसको दिखा रहा है direction को ठीक है तो ये होता है किसी भी वेक्टर को लिखने का तरीका अब एक और बात जैसे मान लीजी अभी आपने ये भी वेक्टर लिखा इस तरीके से अब ज़रूरी नहीं कि आप हर बार इसको ऐसे ही लिखके दिखा है इसको single letter से भी लिख सकते हो यानि कि आप इसको आप चाहो तो ऐसे a vector से mark कर दिया तो head और tail हर बार दिखाना ज़रूरी नहीं होता है तो क्योंकि वार बार आपको a और b दोनों लिखने पड़ रहे हैं आप बोल सकते हैं वेक्टर a है तो इसको साफ कर दो ये वेक्टर a हो गया ठीक है इससे पता लग रहा है ये head है और ये tail है तो जलूरी नहीं कि नहीं नाम देना है इससे single letter से भी दिखा सकते हो अब वेक्टर a कैसे लिखा जाएगा simple इसका magnitude का symbol a को mod में डाल दो direction a कैसे तो यहां तो हमने a b लिया था इसलिए मैंने a b पूरा लिखके दिखाया पर कभी-कभी a b को single letter a से b से c से किसी से भी दिखा सकते हो ठीक है तो ये दरीका हो गया आपका वेक्टर a को लिखने का mod into a कैसे तो है आसान तो यह बिल्कुल easy way है vector को लिखने का ठीक है अब देखे मैंने भी कहाता कि इसको unit vector भी बोलते है ये वी cap को क्यों बोलते है ठीक है देखते हैं जड़ा उससे पहले एक चीज समझे mod में अगर minus 2 रखा तो क्या आएगा 2 क्योंकि mod absolute value को दिखाता है हमेशा positive value देगा अगर mod में plus 2 को रखा तो भी 2 आएगा पर क्या plus 2 को mod में रखने की जड़ूत है कोई जड़ूत नहीं है मैं minus से तो ठीक है 2 लाना है इसको लिखने की जड़ूत तो है नहीं क्योंकि already क्या है ये 2 positive था तो positive में mod लगाने क्या कोई ऐसा वो नहीं है जड़ूत नहीं है ठीक है क्योंकि positive positive को क्या करेगा तो positive भी रहेगा clear मैंने ये यहाँ पर उठाया AB AB cap और मैंने इसको पूरे का mod ले लिया दोनों तरब दोनों तरब mod ले लिया ठीक है क्यों ले रहाँ मैं mod सवाल यहाँ पर आता है देखे AB cap direction का symbol तो है ये direction तो दिखाता ही है ठीक है along A to B along straight line from A to B ठीक है ये दिखाता ही है ये आपका इस symbol का कोई अपना magnitude भी हो सकता है direction तो है ही इसमें symbol में ये ही direction का symbol तो इस symbol का अपना कोई magnitude हो सकता है ठीक है कुछ तो हो गई तो इसका magnitude है और direction ये खुद है तो इसका मतलब ये क्या हुआ ये भी vector हुआ इसलिए इसका नाम हमने रखा vector और साथ में रखा unit vector क्यों रखा unit vector क्योंकि इसका magnitude 1 आता है इस symbol का magnitude हमेशा 1 आता है कैसे आता है देखते है देखें mod AV हो गया ये तो positive इदर मैंने दोनों तरफ mod ले लिया अब ये mod AV पहले अंदर रखा है ये तो already positive है मैंने बता लिए mod लगा हुआ ने इस पर जैसे मैंने यहां बताया कि two positive है mod के अंदर रखो या मत रखो तो ये तो कोई number है इसे बाहर निकाल देता हूँ चलो अंदर क्या बचा है AV कैप ठीक है ये तो चला गया बाहर अंदर AV कैप बचा ये number इस number से cancel magnitude है ने ये तो कोई number रहा होगा ये तो ठीक है ये cancel हो गया तो mod AV कैप कितना आ गया one ठीक है ये one आ गया खुद ही देख लो left hand side right hand side के equal कप होगी जब ये one के equal हो जब इससे one multiply होगा तो इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर ये one से कम हुआ वालो 0.5 हुआ तो इससे multiply होगा तो left hand side right hand side के equal नहीं हो पाएगी ज़्यादा हुआ ये one से और इससे multiply हुआ तो right hand side ज़्यादा हो जाएगी तो भी left hand right hand के equal नहीं होगी कब equal हो सकती है क्योंकि a की number ऐसा है जिससे किसी को भी multiply कर दो one से किसी को भी उस number पे कोई फर्क नहीं डालेगा तो मुझे left hand right hand equal चीए इधर mod a b आना चीए ना बस जब इतो equal होगे तो इसका क्या होना ज़रूरी है फिर one ठीक है या इन्हें cancel करके देख लो तब भी one ही आ रहा है तो इसका magnitude क्या हो गया one तो mod a b cap one होता है इसी लिए unit होता है one को unit बोलते इसी लिए हम इसे बोलते unit vector क्या बोलते unit vector तो a b cap क्या कहलाता है आपका unit vector ठीक है क्योंकि इसका magnitude हमेशा क्या होता है one और direction का symbol तो यह है direction क्या है from a to b along straight line a से b की तरफ along straight line ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना है बस इससे पुरा vector आपका समझ आ जाएगा आपको बिलकुल logical तरीके से बिलकुल भी दिक्कत नहीं होगी ठीक है सीधे बच्चे ij के start कर देते है रटना शुरू इतना रटते हैं बच्चे vectors में और इसी कायम से जब भी vector आता है वो हमेशा कमजोर रहते है ठीक है अगर आप एक बार life में vector के basic सही दरीकी से समझ ले उसके बाद आपको vector कभी परिशान करेगा और यह बड़ा important है physics में ठीक है चलिए screenshot ले लीजे इसका अब हम क्या करते हैं कुछ properties देखते हैं vector की देखें आप बीच में मेरी कोई class miss मत करिएगा या तो देखिए मत ठीक है आप अगर आपको लगता आप continuity नहीं बना सकते हैं तो मत देखेगा lecture lecture सिर्फ जब ही देखेगा जब आप continuity बना सकते हैं वरना आपको कोई फाइदा नहीं होने वाला आप मेरा second lecture, third lecture randomly उठा के देख लो कोई benefit नहीं होगा मैंने इसे लिखा कि मैं एक batch की तरह पढ़ा रहा हूँ एक class से दूसरी class connected है यानि कि second class में first class का इस्तिमाल करूँगा third में first और second का इस्तिमाल करूँगा तो continuity बना के रखेगा मेरे lectures में वरना कोई benefit नहीं होगा इससे अच्छा आप ना देखे ठीक है और जिनको ठीक लग रहा है अभी नीचे अपना subscribe कर दो चैनल को ठीक है like कर दो और share कर दो ठीक है मेरी हमेशा technical team करती है सर आप ढूल जाते हो तो subscribe, like and share ताकि हम लोग ठीक है लगातार आपको ठीक है ये classes बिल्कुल regular उसमें देते रहे ये हमारे लिए बहुत बड़ी motivation होगी ठीक है तो subscribe कर देना और bell icon दबा देना ताकि नए lecture का notification आप पर आ जाए ठीक है कुछ properties देखते है vector की जैसे मुझे का गया एक vector A, B के equal कब होगा ये vector है A ये B के equal कब होगा यानि कि simple सा मैंने पूछा है दो vector equal कब हो सकते है ठीक है अब देखें हम ये कहते हैं कि दो vector equal कब हो सकते है if and only if I develop जानते होंगे आप if and only if when there magnitudes are equal क्योंकि vectors में क्या होते है magnitude or direction तो भाईया दो vector तभी equal हो सकते है जब दोनों की दोनों चीज़े equal हो ठीक है तो if and only if when there magnitudes are equal and their direction are same अब vector में direction same होने को बोला जाता है parallel होना ठीक है मैंने बता जाता है किसी vector को ये vector ऐसे आगे भी जा सकता है पीछे भी जा सकता है यू देखो ऐसे यू यू क्योंकि जब ये आगे पीछे जा रहा है correct इसकी length change नहीं होगी तो ये ऐसे भी जा सकता है ऐसे भी जा सकता है एक vector ऐसे भी जा सकता है ऐसे भी जा सकता है clear? ठीक है? तो हम लोग हमेशा है कहते हैं कि vector के equal होने के लिए उनकी direction same होना जरूरी है direction same होने के लिए का मतलब ही है कि vector का parallel होना ज़रूर है parallel कैसे decide करते है मैंने भी बताया दें कि vector बनते है lines पे तो मालने ये दो vector है एक vector ये है एक vector ये है ठीक है तो हम कैसे देखते हैं कि parallel है vector या तो दोनों vector एक ही line पे लाई करते हो ये vector ये है ये vector भी है एकी line पर lie कर रहे हो यह parallel है चिक है या ये vector जिन lines पर lie कर रहे जैसे ये vector इस line पर lie कर रहे है ये वाला vector इस line पर ये line आपस में parallel होनी चाँए coincidence हो, एक दूसरे के आपके आपस lie करती हो वह line ने baseline जिसे बोल दें baseline जिस पर using vector बना है तो ये base line आपस में parallel होनी चाहिए या एक दूसरे पर लाई करनी चाहिए तब vector को parallel कहा जाता है इन arrow से parallel नहीं कहते हैं किसे कहते हैं जिस line पर vector बनता है या तो वो एक दूसरे पर दोनों vector के लाई करती हो यानि कि दोनों vector एक ही base line पर बने हो ठीक है या उनकी base line आपस में parallel हो ठीक है उनकी base line आपस में क्या हो parallel हो, parallel तो आप जानते हैं ठीक है तो ऐसे vector parallel कहलाते हैं अब ऐसे दो condition हो सकती है कैसे A vector और B vector दोनों same line पर लाई कर रहे हैं और दोनों के arrow भी एकी direction में ठीक है ये इसको बड़ा बनाए तो उसको इदा A vector ये B vector ठीक है तो ये भी parallel vector है vector ऐसे भी हो सकते है A vector ऐसे हो, B vector ऐसे हो ठीक है देखो इनकी base line parallel ले ला correct इनको बोलते है like parallel vector like parallel vectors ये parallel का symbol है ठीक है like parallel vectors जब इनके arrow same ही तरफ हो ठीक है, इनके same तरफ है arrow फिर आपके ऐसे हो सकते हैं vectors कि base line तो same है पर arrow opposite है ठीक है यहाँ पर A का arrow इधर है B का arrow इधर है अब देखो base line तो इनकी parallel है जिस base line पर बने है तो parallel vector तो ये हो गए अब लेकिन इनको बोलते है anti-parallel बोल दो या unlike parallel unlike parallel vectors ठीक है, यह unlike parallel vectors हो गए तो unlike parallel में arrow opposite होंगे पर parallel होने की condition क्या है base line या तो एक दूसरे पर लाई करती हो जिस पर vector बनते हैं या एक दूसरे के parallel हो तो parallel के सिर्फ यह condition required है कि जिस base line पर वो vector बनते हैं वो या तो coincident हो एक दूसरे पर लाई करती हो या एक दूसरे के parallel हो arrow से सिर्फ like और unlike decide होता है like parallel और unlike parallel जिने पहचानने भी बड़ा असान है ठीक है, तो vector में दो vector कभी equal हो सकते हैं जब उनके magnitude same हो और वो उनकी direction same हो अब direction word की बज़े आप क्या कहेंगे वो एक दूसरे के क्या हो parallel हो, ठीक है तो यह ध्यान दखना है तो दो vector equal होने की condition second दो unit vector कभी equal होंगे अब unit vector vector में तो condition same है magnitude भी same होना चीए और direction भी same होनी चीए ठीक है तो हम कहेंगे कि भाई दो unit vector भी तभी equal होंगे जब उनके magnitude और उनके direction same हो, अब magnitude तो check नहीं करना unit vector में क्यों check नहीं करना unit vector का magnitude कोई भी हो किसी भी vector का 1 होता है तो magnitude तो check ही नहीं करना है इनका magnitude हमेशा क्या होता है 1 तो magnitude नहीं check करना है तो क्या check करना है if and only if their direction same यह जिन vectors के unit vector है अगर वो vector आपस में parallel है तो मतलब उनके direction same है और इसकी direction इसी को तो represent कर रही है यह किसकी direction को represent कर रहा है B की तो अगर A vector B vector के parallel है तो मतलब A cap भी B cap के parallel है तो अगर A vector की direction का symbol क्या है A cap और B vector की direction का symbol क्या है B cap तो अगर A और B parallel है तो उनके unit vector भी parallel है तो इसका मतलब अगर दो vector parallel है तो उनकी unit vector क्या होते हैं? same तो इसी बाद को आप ऐसे भी लिख सकते हो if vector a parallel to b then a cap equals to b cap ठीक है? तो अगर दो vector parallel है दो vector parallel है तो उनके unit vector हमेशा equal होंगे ठीक है? यह ध्यान दखना अगर दो vector parallel है तो उनके unit vectors क्या होंगे? equal होंगे अगर दो vector के unit vector equal है तो इसका मतलब वो vector आपस में क्या है? parallel है और दो vector equal कब होते है? जब एक का magnitude दूसरे के magnitude के equal हो और एक vector दूसरे vector के parallel हो ठीक है? यह कुछ important property है जो आपने ध्यान रखनी है ठीक है? logical है बिल्कुल? simple एकदम ठीक है? चली screenshot ले लिया होगा I'm sure अब parallel की condition देखते हैं कि vector की पहचाने कैसे vector parallel होते हैं? कैसे पहचाने? ठीक है? तो हम दो parallel vectors की condition देखते हैं तो condition of two parallel vectors तो माल लीजिए कि मुझे दो vector दिया हुए है एक vector a b दिया हुए है ऐसे और एक इसके vector parallel दिया है c d तो a b parallel to c d मुझे given है यह given है अब मुझे condition निकाल नहीं है इनके vectors की form में जिससे मैं बता सकूल्ट condition को देखके हैं अगर कोई vector ऐसे लिख्य हो तो वो parallel होते हैं आपस में मुझे वो condition निकाल नहीं है यहां मैंने already आपको दो parallel vector दिये हैं अब एक simple सी बात आपसे बोलता हूँ a b vector कैसे लिखा जाएगा भई तो कहेंगे जी एक ही तरीका है a b का magnitude और a b की direction सही है mod a b into a b cap c d vector कैसे लिखा जाना चाहिए सोचने की बात है कोई c d का magnitude c d cap ठीक है उसका magnitude उसकी direction यही तरीका है अब मैं चाता हूँ कि इस vector में कोई relation निकालू ठीक है जिसमें मैं इस condition का use करूँ a b और c d मुझे already parallel दिये हुए अब parallel दिये होने से क्या फर्क वो हुआ अगर यह parallel है as a b parallel to c d then a b cap must be equal to c d cap अभी हमने पीछे पड़ा property में कि अगर दो vector parallel है तो उनके unit vectors क्या होंगे equal ठीक है तो बाब देखो इस c d की जगा या इस a b की जगा इस c d की जगा में a b रख सकता हूँ या इस a b gap की बज़ाए में c d रख सकता हूँ ठीक है clear यह मुझे condition बिल गए इस से कि मैं unit vector को इनके change कर सकता हूँ अपनी जरूत के एसाब से अब बज़े magnitude अब magnitude के बारे में मैं एक बात कहूँगा आप देख सकते हो है a b छोटा है और c d बड़ा है जरूरी निये मैं चाहता तो a b को बड़ा बनाएता c d को छोटा बना सकता है उससे कोई फरक नहीं पड़ने वाला क्योंकि यहां हमारा focus सिर्फ parallel होने पर है ठीक है लेकिन मैं एक बात तो कह सकता हूँ कि a b जो है c d से छोटा है हो सकता है c d a b जो है c d की length यानि कि उसका magnitude length जब मैं बोलूँगा तो मतलब magnitude की बात है vector में length का मतलब magnitude से होता है तो इसकी length हो सकता है इसकी double हो c d की length a b के double length के बराबर हो या c d की length a b के 1.2 times हो हम ऐसे लिख सकते है c d 1.2 times of a b यानि कि c d की length a b के 1.2 times हो ठीक है या 1.5 times हो या 3 times हो ऐसे कुछ भी लिख सकता हो number यहाँ पर ठीक है अच्छे c d की length का मतलब इसे यूँ भी लिख सकते हो c d की length a b की length vector में यह तो symbol होते है mod c d में जैसे आपने लिखा न mod c d vector इसे आप खाली a b लिख सकते हो हटा दो vector का sign खाली c d रहने दो c d का मतलब हमारी match में क्या होता है c से d की length c d बस यह segment को represent करता है ठीक है और mod a b को आप जो यह a b vector का mod लिख सकते हो ठीक है तो यह इससे घबराना नहीं यानि कि कोई vector अगर a दिया है तो इसका magnitude सिर्फ a लिखा जा सकता है correct कोई दिक्कत नहीं है बस यह vector हटा दो उपर से vector का sign यह हटा दो यह a हो जाएगा ठीक है क्योंकि वो length को represent कर रहा है चलिए अब बात करें यहाँ पर मैंने का यहाँ 2, 3, 4 कुछ भी आसकता है ना कोई दो relation होगा इनमें आपस में length में कोई दो relation होगा ठीक है तो वो number आएगा ना इससे पहले मैंने यहाँ पर क्या लिखा lambda लिख दिया मैंने लिखा कि c d equals to lambda times of a b lambda को scalar है lambda क्या यहाँ पर scalar ठीक है कोई number का काम कर रहा है यहने कि c d की length lambda times of a b होगी अब वो lambda 1.2, 1.3 हो सकता है 5 हो सकता है 5, 6 हो सकता है, 7 हो सकता है कुछ भी हो, कोई भी number होगा तो कोई भी vector दियोंगे इनकी length में कोई तो relation होगा आपस में ठीक है अगर यह इससे बड़ा है तो c d मतलब बड़ा है यह छोटा भी है, कोई फरक नहीं पढ़ता उससे, क्योंकि मालो c d छोटा होता है, और a भी बड़ा होता, यह a b है, यह c d है सबोस्थ, ठीक है, तो मैं यह कह सकता था, कि c d equals to 0.2 times of a b है ठीक है, क्योंकि a b बड़ा है तो a b के 0.2 times है तो जब 1 से नीचे number होता है, तो यानि कि यह हिस्सा, अब a b जो है, वो बड़ा है और 0.2 times of a b का मतलब है, यह c d छोटा है, ठीक है, तो ऐसे भी लिख सकते थे, तो जो भी आएगा यहाँ पर मेरा कहने का कुल मिला के मतलब simple सा है, यहाँ कोई number आएगा ठीक है, तो मैंने मालनी है कि lambda यहाँ scalar है, और मैंने यह माना कि भाई, c d equals to lambda times of a b है ठीक है, c d की length lambda times of a b है, यह इसे मैंने लिख दिया, c d का magnitude lambda times of mod a b है, बात एक ही है, ठीक है, clear अब देखो magnitude में relation मिल गया, unit vector में relation मिल गया, चलो, अब vector बदलते हैं, तो मैंने c d vector ले लिया, c d vector कैसे लिखा जाएगा mod c d into c d क्याएगा, अब मैं इधर a b vector लाना चाहता हूँ, यह वारा vector, कैसे बनाऊंगा देखो सबसे पहले, मैंने mod c d की जाएगा दखा, lambda mod a b, यहां से, ठीक है, जहां lambda क्या है, scalar, ठीक है, और c d cap की बजाएगा, मैं रखूँगा a b cap, ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे a b vector बनाना है, ठीक है, तो मैंने यहां रखा a b cap, ठीक है, अब आप देखो यह, क्या हो गएगी, तो c d, mod c d की जगा रखा मैंने, lambda mod a b, c d cap की जगा रखा a b cap, अब यह क्या हो गया, यह हो गया, a b vector ठीक है, तो इसका मतब c d vector equals to lambda a b vector तो यह आ गया, दो vector में relation ठीक है, यह दो vector में relation आ गया, क्या, कि अगर एक vector को दूसरे vector की form में express किया जा सके यानिके, अगर मैं vector a b में lambda से multiply कर दूँ तो c d vector के equal हो जाएगा तो इसका मतलब क्या हो गया, यह दोनों आपस में क्या है parallel है, ठीक है, क्योंकि अभी मैंने यह condition कैसे निका ली जब मैंने इनको parallel लिया कि मेरे पास already parallel vector है तो फिर उनको आपस में ऐसे लिखा जा सकता है तो जो vector parallel होते हैं वो एक दूसरे की form में express किये जा सकते हैं उनको एक दूसरे की form में लिखा जा सकता है ठीक है, तो इससे क्या conclusion आपने निकाला conclusion आपने निकाला यहाँ देखते हैं कि if vector a अभी यहाँ तो a b c d मैंने head or tail करके लिया था पर अब मैं vector a ले रहाँ vector a lambda times of a b b vector है, यानि कि एक vector कोई a है जो lambda times of b है और lambda यहाँ पर scalar है, यह ध्यान दखना है यह scalar होना चीए ठीक है तो एक vector दूसर वेक्टर और यह lambda scalar ठीक है, जिसके से value होगी यहाँ पर, तो अब आप देखिए अगर एक vector को दूसरे vector की form में express किया जा सकता है by multiplying some scalar तो वो vector आपस में क्या होंगे इसका उल्टा भी तो true होगा वो parallel होंगे वो क्या होंगे, parallel होंगे जैसे यहाँ पर हमने parallel लेके यह condition निकाली इसका उल्टा भी बोल सकते हो अगर एक vector को दूसरे vector की form में express किया जा सकता है तो वो vector आपस में parallel होते हैं ठीक है तो if vector a equals to lambda b then a will be parallel to b ठीक है simple, एकदम सीधा सीधा तो अब आप देखिए यह हमने जो basic अभी समझा था यह वाला कि एक vector को कैसे लिखा जाता है उसी के base में हमने property समझ रहे हैं ठीक है तो यह simple सी property हो गई आपकी parallel की इसका भी screenshot ले लीजे ठीक है और जितनी बाते मैं बता रहा हूँ आपको यह सब important है सब आपको आगे समझने में help करेगी ठीक है मैं आपको बिल्कुल simple तरीके से समझा रहा हूँ इसी तरीके से आप ठीक है मेरे तरीके समझे फिर अपने तरीका आपको लगता है कि ऐसे और आसान समझना है अपना तरीका इजात कीजिए ठीक है और मैं आपकी help कर रहा हूँ कि आप ऐसे सोच सकते हो तो आप उस तरीके से अपने दिमाग में रखे उसके बाद आगे इनके बेस पे बाकी का पार्ट आपको इतना आसान लगेगा आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी उसको समझने में ठीक है तो चलिए एक और प्रापटी देखते हैं वेक्टर में तो इधा पैरलल की कंडिशन होगे यह मारी तो अगली जो प्रापटी है वो है नेगेटिव साइन को लेके वेक्टर में नेगेटिव साइन का मतलब क्या होता है देखे वेक्टर में नेगेटिव साइन का मतलब सिंपल साइक वो रहता है कि जैसे माल लीजिए यह वेक्टर ए दिया है और मुझे माइनस ए वेक्टर बनाना है ठीक है तो आप आप देखे वेक्टर में नेगेटिव साइन का मतलब क्या होता है Negative sign means in vector, vector, negative sign means reverse the direction, reverse the direction, keeping the magnitude same. Negative sign means in vector means that direction will reverse the direction, keeping the magnitude same. सिर्फ आपने magnitude क्या रखना है? same रखना है, और बाकी direction reverse कर देनी है, ठीक है? तो जैसे यह a vector है, देखो, अगर मैं यहाँ पर इतनी ही length का एक segment बना दूँ, और इस arrow को ऐसे कर दूँ, यह minus a vector हो जाएगा. क्योंकि इसके direction इधर है, और इसके direction इधर है, यह segment same है, length इसकी same है, सिर्फ direction इसका arrow इधर जा रहा है, इसका arrow इधर जा रहा है. तो यह ध्यान दखिए, कि magnitude, इसका magnitude क्या हुआ, minus a का mod, इसका हुआ a का mod, ठीक है? तो दोनों के magnitude same है, तो vector में जो magnitude का मतलब होता है, magnitude equal होने का जो मतलब है, ठीक है? वो यह आप, मतलब negative sign का जो मतलब है, वो यह है कि direction को reverse कर दो, लेकिन, इसका जो magnitude है, उसको change नहीं करना है, ठीक है? तो इसने, हमने यहाँ पे इसको ऐसे पलट दिया, correct? पलटने से magnitude तो change हुआ है नहीं, right? जितना यह था, उतना, यह समझो, इसको ऐसे ले गया मैं, यह vector को ऐसे ले गया, तो length तो change नहीं होगी, लेकिन direction चेंज होगी, तो negative sign का मतलब बस यह होता है, यह आप ऐसे भी कर सकते हो, देखो, जैसे यह A है, आप इससी, same length है, इसका arrow ऐसे कर तो यह minus A हो गया, ठीक है? magnitude को same रखना है, तो ऐसे भी बना सकते हो, अच्छा, देखो, यहाँ पर यह आपने, ऐसे vector है, एक नीचे इसके parallel vector बना दियाएगे, और इसका arrow ऐसे है, तो यह A vector है, तो यह minus A vector होगा, क्यों होगा? length same होने से, दोनों के magnitude same हो गए, और जिस line segment पे यह vector बनाए, उसी line segment पे, उसके parallel line segment पे दूसा vector बनाए, तो यानि कि दोनों vector तो parallel हो गए, यह दोनों vector parallel हो गए, ठीक है? parallel हो गए, magnitude same है, तो vector equal है, अब parallel होने में दो तरह के parallel थे, like parallel, unlike parallel, तो like parallel का मतला होता है, same तरह फैर हो जाना, unlike का मतला opposite, तो यह minus A का opposite जाएगा, तो यह parallel है, पर unlike parallel है, तो इस तरहीके बिसे भी कर सकते हो, ठीक है? तो vector में केवल negative sign का मतलब है, direction को reverse कर दूँ, ठीक है? और magnitude के साथ कोई छेड़ चाड़ नहीं, वो constant रहेगा, ठीक है? चाहे simple vector का, जैसे यह A vector है, मैं arrow को इधर बना दूँ, तो यह minus A vector होगा, यूँ भी कर सकते हो, तो इसको ऐसे घुमा दो, यहीं रहने पे इसको ऐसे के ऐसे यूँ पलट लो, ठीक है? क्योंकि दोनों में इस segment आपका length change नहीं हो रही है, यह minus A हो गया, यह A vector ऐसे है, इसके पोसिट एक vector बनाओ, ऐसे parallel है इसके और direction पलट दो, तो यह minus A vector हो गया, ठीक है? तो vector में simple सा ध्यान दखना है, negative sign का मतलब है, कि reverse the direction, keeping the magnitude same, तो minus A का magnitude, A के equal होता है, ठीक है? तो अगर एक vector A दिया है, तो इसका negative vector का magnitude same होता है, तो vector में सिर्फ negative sign, इसके अलावा पूरे vector में negative sign का कोई मतलब नहीं है, सिर्फ direction को reverse करना magnitude को same रखते होए, ठीक है? इसको आप ध्यान रखेंगे, क्योंकि यह चीज़े आपकी, जितनी मैंने आपको आज बाते सिखाई है, यह सब basic vector का, बिल्कुल fundamental, और इनकी यह properties, अब इसके base पे जो working आगे है, आगे working का part है, वो बह आसान बहुत लगेगा, लेकिन जब जब यह सारी चीज़े आपको clear हो जाए, ठीक है? तो चलिए, ठीक है? स्क्रीन शॉट ले लीजिए, अब मिलेंगे next lecture में, मैंने का continuity बना के रखनी है, ठीक है? तो next lecture इसका आएगा, जिसमें हम लोग ठीक है? और आगे की चीज़े आपारे की चीज़ेगओ杜 बुट खकाता है चीज़ेगां हो से ने लेकी है, विसमेगा, रेकमानी हैं कई। शोगीज़ेगां